हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope you all will be good. मैं हूं मिस Rakhi और मेरे वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज हमारे इंग्लिश कन्वर्सेशन वर्ड का सेकेंड वीडियो है। फर्स्ट वीडियो में मैंने ऑलरेडी डेली यूज़ वोकेबलरी या फिर कह सकते हैं कन्वर्सेशन वर्ड्स मैंने आप सबको बताया था। सो आज मैं उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आज का वीडियो बना रही हूँ। इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाली हूँ ट्वेंटी फाइव प्लस ऐसे वर्ड्स, ऐसे डेली यूज़ यूज़ वर्ड्स जिनको यूज़ करके आपकी इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स अच्छी हो सकती है। एंड वन मोर थिंग्स, इस वीडियो में मैं केवल वोकेबलरी नहीं बताऊंगी, मैं आपको बाकायदा उनके इंग्लिश सेंटेंसेस भी बताऊंगी। और ओवरऑल आप सभी के लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो बना। और फर्स्ट वर्ड है हमारा कि जैसा कि आप सभी देख सकते हैं, हमारा फर्स्ट वर्ड है केयरलेस। केयरलेस मीन्स होता है लापरवाह, और इसका सेंटेंस बनेगा he is a careless boy, वह एक लापरवाह लड़का है, वह एक लापरवाह लड़का है। नेक्स्ट है, सेकेंड है, सेकेंड वोकैब है, फर्स्ट तो हो गया केयरलेस, केयरलेस मीन्स होता है लापरवाह, और सेकेंड है पार्टिकुलर, पर्टिकुलर, सेकेंड है पर्टिकुलर। पर्टिकुलर का मतलब होता है खास या व्यक्तिगत, और इसका सेंटेंस बनेगा I have nothing particular to talk about, मेरे पास बात करने के लिए कुछ खास नहीं है। इसका मतलब होगा मेरे पास बात करने के लिए कुछ खास नहीं है। I have nothing particular to talk about. Particular ये हुआ और इसका मतलब हुआ खास व्यक्ति। थर्ड है मेजोरिटी। थर्ड है मेजोरिटी। मेजोरिटी का मतलब होता है बहुमत, और इसका सेंटेंस बनेगा they have clear majority, और इसका हिंदी हो, हिंदी मीनिंग होता है उनके पास स्पष्ट बहुमत है, उनके पास स्पष्ट बहुमत है। मेजोरिटी मतलब बहुमत मीन्स वोट, जिसे हम वोट कहते हैं। न, नेक्स्ट है फोर्थ आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल मीन्स होता है झूठा या बनावटी, झूठा या बनावटी। इसका सेंटेंस होगा she always wear an artificial smile on her face, वो हमेशा अपने चेहरे पर बनावटी मुस्कान बनाए रखती है या रखता है। वो हमेशा अपने चेहरे पर बनावटी मुस्कान बनाए रखती हैं या रखता है। नंबर फोर हो गया आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल मीन्स होता है बनावटी। नंबर फाइव है why not. Why not का मतलब होता है क्यों नहीं। ये पहले वाले वीडियो में भी मैं डिस्कस कर चुकी हूँ why not के बारे में। और इसका सेंटेंस बनेगा why not relax and enjoy the atmosphere, why not relax and enjoy the atmosphere. इसका हिंदी मीनिंग होगा क्यों ना आराम करें और माहौल का आनंद लें, क्यों ना आराम करें और माहौल का आनंद लें। ये हुआ नंबर फाइव why not, क्यों नहीं।
Number five why not. Number six है लायबिलिटी। लायबिलिटी लायबिलिटी का मतलब होता है दायित्व या जिम्मेदारी। इट इज़ माई लायबिलिटी, यह मेरा दायित्व है, यह मेरा दायित्व है, ये मेरी जिम्मेदारी है। इसका मतलब होगा इट इज़ माई लायबिलिटी का मतलब होगा यह मेरा जिम्मेदारी है। नंबर सेवन है गिल्टी। गिल्टी मीन्स होता है दोषी या अपराधी। गिल्टी मीन्स होता है दोषी या अपराधी। I am feeling very guilty, मैं दोषी महसूस कर रहा हूँ। नंबर सेवन है I am feeling very guilty, मैं दोषी महसूस कर रहा हूँ। और नंबर एट है डल। डल मीन्स होता है सुस्त या आलसी। He is such a dull boy, he is such a dull boy, वह एक बहुत ही सुस्त लड़का है। नेक्स्ट है नंबर नाइन है वेल मैनर्ड। नंबर नाइन है वेल मैनर्ड और इसका मतलब होता है शिष्ट तमीज़दार। और इसका सेंटेंस बनेगा he seems to be a well mannered person, वह एक शिष्ट व्यक्ति लगता है, वह एक शिष्ट व्यक्ति लगता है। और ये हुआ नंबर नाइन। नंबर टेन होगा, नंबर टेन है वह, ये तो हुआ नंबर नाइन। नंबर टेन है एडमायर। एडमायर, एडमायर का मतलब होता है प्रशंसा करना या तारीफ करना। और इसका सेंटेंस बनेगा I admire your dedication for English learning, मैं आपकी इंग्लिश सीखने की निष्ठा या समर्पण की प्रशंसा करती हूँ। मैं आप सभी की इंग्लिश सीखने की निष्ठा या समर्पण की प्रशंसा करती हूँ। एडमायर, एडमायर मीन्स होता है प्रशंसा करना। ये हमारा वोकैब हुआ एडमायर। और नंबर इलेवन है डेडिकेशन। नंबर इलेवन है डेडिकेशन। नंबर इलेवन है डेडिकेशन। डेडिकेशन का मतलब होता है निष्ठा, निष्ठा या समर्पण। Her dedication to her work is visible, इसका सेंटेंस बनेगा her dedication to her work is visible, उसे उसके काम के प्रति समर्पण दिखता है। नंबर इलेवन है डेडिकेशन। डेडिकेशन का मतलब होता है निष्ठा या समर्पण, निष्ठा या समर्पण। नंबर इलेवन हुआ ये। नंबर ट्वेल्व है सीरियस। हम लोग डेली यूज़ करते हैं सीरियस। सीरियस का मतलब होता है सीरियस, सीरियस का मतलब होता है गंभीर या चिंताजनक। और इसका सेंटेंस बनेगा why are you so serious, यानी इसका हिंदी मीनिंग होगा तुम इतना गंभीर क्यों हो, तुम इतना गंभीर क्यों हो। नंबर थर्टीन है गाइड। गाइड मीन्स होता है मार्गदर्शन करना या रास्ता दिखाना, मार्गदर्शन करना या रास्ता दिखाना। और इसका सेंटेंस बनेगा, गाइड मीन्स होता है मार्गदर्शन करना या रास्ता दिखाना, और इसका सेंटेंस बनेगा She will guide you when I am gone. She will guide you when I am gone. जब मैं नहीं रहूँगी तो वो तुम्हारा मार्गदर्शन करेगी। गाइड मार्गदर्शन करना, रास्ता दिखाना। She will guide you when I am gone. जब मैं नहीं रहूँगी तो वो तुम्हारा मार्गदर्शन करेगी। मिसगाइड, मिसगाइड, मिसगाइड मीन्स होता है रास्ता भटकना, बहकाना, गुमराह करना। और इसका सेंटेंस बनेगा don't misguide her, don't misguide her, उसे गुमराह मत करो। नंबर फोर्टीन हुआ। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। नंबर फिफ्टीन क्या है। नंबर फोर्टीन तो हो गया मिसगाइड। नंबर फिफ्टीन, नंबर फिफ्टीन है ऑप्टिम ऑप्टिमिस्ट। और ऑप्टिमिस्ट मीन्स होता है आशावादी, और इसका सेंटेंस बनेगा she is an optimist girl, वो एक आशावादी लड़की है। ऑप्टिमिस्ट आशावादी। नंबर सिक्सटीन है पेसिमिस्ट, निराशावादी, just opposite. Never be a pessimist, never be pessimist. इसका हो जाएगा ऑल्दो। नंबर सेवेंटीन है ऑल्दो। ऑल्दो का मतलब होता है हालांकि या फिर भी। ऑल्दो का सेंट ऑल्दो का सेंटेंस बनेगा although he is ill he went to work. वह बीमार है फिर भी वह काम पर गया। वह बीमार है फिर भी काम पर गया। ऑल्दो हालांकि, फिर भी। Although he is ill he went to work. Number seventeen, ये हुआ number seventy although. Although means होता है हालांकि या फिर भी, और इसका सेंटेंस बना। नंबर एटीन देखते हैं पोलाइट। पोलाइट मीन्स होता है सभ्य, शिष्ट या विनम्र। सभ्य, शिष्ट या विनम्र। और पोलाइट मीन्स होता है सभ्य, शिष्ट या विनम्र, और इसका सेंटेंस बनेगा बी पोलाइट, विनम्र बनो या पोलाइट। हम लोग बोलते हैं पोलाइट कमेंट करो, ऐसा भी कुछ बोलते हैं। तो पोलाइट मीन्स होता है सभ्य यानी शिष्ट, विनम्र। नेक्स्ट है नंबर नाइनटीन है प्रॉपर। प्रॉपर मीन्स होता है उचित, ठीक या सही, और इसका सेंटेंस बना remind me of it at the proper time, यह बात मुझे समय पर याद दिला देना। Remind me of. Number twenty है get ready. Get ready means होता है तैयार होना, नंबर ट्वेंटी है गेट रेडी, तैयार होना। Get ready if you want to come along, साथ में चलना हो तो तैयार हो जाओ। और इसका हिंदी होगा साथ में चलना हो तो तैयार हो जाओ। गेट रेडी, तैयार होना। नंबर ट्वेंटी हो गया। ट्वेंटी फर्स्ट है कॉशियसली। कॉशियसली मतलब होता है सावधानी से या सतर्कतापूर्वक, सावधानी से या सतर्कतापूर्वक। वर्क कॉशियसली, कॉशियसली यानी संभल कर चलो, संभल कर चलो। वरी, ट्वेंटी टू है वरी। वरी मीन्स होता है चिंता, सभी जानते होंगे। डोंट वरी, चिंता मत करो, ज़्यादातर यूज़ करते हैं हम। ट्वेंटी थ्री है इनवाइट। इनवाइट मीन्स होता है निमंत्रण देना। Should I invite him on my birthday, should I invite him on my birthday. इसका मतलब होता है, हिंदी का मतलब होता है क्या मुझे उसे अपने जन्मदिन पर आमंत्रित करना चाहिए, क्या मुझे उसे अपने जन्मदिन पर आमंत्रित करना चाहिए। इनवाइट मीन्स होता है निमंत्रण देना, निमंत्रण देना। ये हो गया ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी फोर है ऑफेन मीन्स होता है नाराज करना, अपमान करना। ऑफेन मीन्स होता है नाराज करना या अपमान करना। और इसका बनेगा sentence I didn't mean to offend you, मैं तुम्हारा अपमान नहीं करना चाहता था, मैं तुम्हारा अपमान नहीं करना चाहता था। ट्वेंटी फाइव है कम डाउन। ट्वेंटी फाइव है कम डाउन। और कम डाउन मीन्स होता है, कम डाउन मीन्स होता है शांत, शांत होना, शांत या शांत होना, शांत या शांत होना। और इसका सेंटेंस बनेगा कम डाउन, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ।
सो, आप सभी को इसको जितना भी वोकैबुलरी है सेंटेंस के साथ राइट करना है, इसे लर्न करना है और इसे यूज़ करना है, अधिकतर इसे यूज़ करना है, ज़्यादा से ज़्यादा आप समझें, सोचें इसके बारे में और इसे लर्न करें और इसे पढ़ें। Thank you, thanks for watching.